दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे बड़ी खबर, बिहार में अनलॉक पाँच अब सात से पच्चीस अगस्त तक सिनेमा हॉल, शॉपिंग मॉल, सभी स्कूल, कंपटीशन की तैयारी करने वाले कोचिंग भी अब खुलेंगे। जी हां, बिहार में सात अगस्त से पच्चीस अगस्त तक अनलॉक पाँच रहेगा। इस दौरान सरकार ने बड़ी छूट देने का ऐलान किया है। राज्य में अब कुछ प्रतिबंधों के साथ सिनेमा हॉल और शॉपिंग मॉल को खोलने की इजाजत दे दी गई है। नौवीं क्लास और इससे ऊपर के स्कूल सात अगस्त से, जबकि पहले से आठवीं के स्कूल को सोलह अगस्त से खोलने की अनुमति दी गई है। स्कूल में स्टूडेंट अभी 50 प्रतिशत क्षमता के साथ ही आएंगे। दसवीं क्लास के ऊपर के कोचिंग संस्थान जो कंपटीशन की तैयारी कराते हैं वह भी सात अगस्त से खुल सकेंगे। अनलॉक को लेकर डिटेल गाइडलाइन गृह विभाग द्वारा जारी कर दी गई है। साथ ही आपको बता दें कि राज्य में अभी सभी तरह की दुकानें और प्रतिष्ठान साप्ताहिक बंदी के अलावा प्रतिदिन खुलेंगे। हालांकि दुकानें खुलने का समय शाम सात बजे तक के लिए रहेगा। वहीं सार्वजनिक वाहनों में अब उनकी क्षमता के सौ प्रतिशत यात्री बैठ सकेंगे, पर वाहनों की छतों पर अथवा खड़े होकर कोई यात्रा नहीं करेगा। मंदिर, मस्जिद, चर्च और गुरुद्वारा आदि धार्मिक स्थल अभी बंद ही रहेंगे। शॉपिंग मॉल एक दिन छोड़कर शाम सात बजे तक खुल सकेंगे। वहीं पचास प्रतिशत क्षमता के साथ सिनेमा हॉल को भी खोलने की इजाजत दे दी गई है। बड़ी खबर, बिहार वासियों के लिए खुशखबरी। बिहार के रास्ते दिल्ली, कोलकाता, वाराणसी आने जाने वालों के लिए बिछेगा सड़कों का जाल। चार नए प्रोजेक्ट से कम होगी दूरी। जी हां, बिहार से दिल्ली, कोलकाता, वाराणसी से सड़क मार्ग से आने वाले यात्रियों को जल्द और सहूलियत मिलेगी। इसके लिए पथ निर्माण विभाग चार नया मेगा प्रोजेक्ट ला रहा है। सीएम नीतीश कुमार की अध्यक्षता में बुधवार को बैठक हुई, जिसमें पथ निर्माण विभाग ने अपने कामकाज की जानकारी के साथ साथ नए प्रोजेक्ट का प्रेजेंटेशन दिया। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने बताया कि राज्य सरकार के अनुरोध पर भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने चार परियोजना Mokama Munger, Muzaffarpur ring road, Purvanchal expressway से बक्सर को जोड़ने और इंडो नेपाल बॉर्डर रोड को चौड़ीकरण की मंजूरी दे दी है। बड़ी खबर, बिहार के पांच और शहरों में लगेगी गैस पाइपलाइन। दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, गोपालगंज और सिवान में पाइपलाइन से होगी घरेलू गैस की आपूर्ति। 2023 तक पटना के पचास हजार घरों तक पीएनजी पहुंचाने का लक्ष्य। जी हां, बिहार के पांच और शहरों को गैस पाइपलाइन योजना में शामिल कर लिया गया है। दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, गोपालगंज और सिवान में घरेलू गैस की आपूर्ति पाइपलाइन के जरिए होगी। केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय के मुताबिक जल्द ही योजना के तहत बिडिंग की जाएगी।
केंद्रीय पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय राज्य मंत्री रामेश्वर तेली ने राज्यसभा में बिहार के पांच शहरों के लिए खास जानकारी दी है। एक सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने बताया कि बिहार के और पांच शहरों दरभंगा, मधुबनी, सुपौल, गोपालगंज और सिवान को गैस पाइपलाइन योजना में शामिल कर लिया गया है। अगले दौर में इनकी बिडिंग की जाएगी। इन शहरों में पाइपलाइन के जरिए ही घरेलू गैस की आपूर्ति की जाएगी। बड़ी खबर, 15 अगस्त से पहले बिहार सरकार के कर्मचारियों का बढ़ेगा महंगाई भत्ता, जानिए क्या है तैयारी। जी हां, बिहार में 4 लाख सरकारी कर्मचारियों को स्वतंत्रता दिवस से पहले नीतीश सरकार तोहफा दे सकती है। बताया जा रहा है कि राज्य कैबिनेट की ओर से सरकारी कर्मियों के डीए को बढ़ाने की मंजूरी दी जा सकती है। बिहार सरकार के वित्त विभाग ने इसको लेकर तैयारी जोर शोर से कर रही है। बिहार सरकार अपने कर्मियों को 1 जुलाई 2021 के प्रभाव से ही महंगाई भत्ता देगी। वहीं 15 अगस्त से पहले राज्य कर्मियों को बढ़ा हुआ अट्ठाईस फीसदी डीए का तोहफा मिल सकता है। बड़ी खबर, बिहार में अब रीडिंग के समय ही जमा कर सकेंगे बिजली का बिल। जी हां, राज्य के शहरी इलाकों में अब मीटर रीडर आपके बिजली बिल की राशि भी मांगेंगे। बिल की राशि मिलने पर वे तुरंत ऑनलाइन रसीद देंगे। हालांकि मीटर रीडर के माध्यम से बिजली बिल जमा करने की व्यवस्था वैकल्पिक होगी। बिल जमा करने के लिए मीटर रीडर दबाव नहीं बनाएंगे। यह नई व्यवस्था 1 अगस्त 2021 से प्रभावी हो गई है। बड़ी खबर, पटना के नए बस स्टैंड में एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं, एसी वीआईपी लॉन्ज में करें इंतजार, फ्री मिलेगा इंटरनेट। जी हां, बिहार के राजधानी पटना में नवनिर्मित पाटलिपुत्र आईएसबीटी बस स्टैंड को एयरपोर्ट की तर्ज पर विकसित किया जा रहा है। मुख्य भवन के फर्श पर ग्लेजल टाइल्स लगा है, इसे एयरपोर्ट का लुक दिया जा रहा है। एयरपोर्ट की तर्ज पर यहाँ लगातार साफ सफाई की जा रही है। अब इसे एयरपोर्ट की तर्ज पर विकसित करने के लिए यहाँ के मुख्य भवन में ही दूसरे तल्ले पर अत्याधुनिक सुख सुविधाएं से लैस वीआईपी लाउंज का निर्माण किया जा रहा है। लाउंज की फर्श बनकर तैयार है। शीघ्र ही यहाँ सारे अत्याधुनिक सुविधाएं मुहैया कर दी जाएगी। आधिकारिक सूत्रों की माने तो नवनिर्मित पाटलिपुत्र बस स्टैंड पर वीआईपी यात्रियों के लिए एयरपोर्ट की तर्ज पर वीआईपी लाउंज विकसित किया जा रहा है। साथ ही आपको बता दें कि इस लाउंज में बस का इंतजार करने वाले यात्रियों के लिए मुफ्त हाई स्पीड वाईफाई की सुविधा मुहैया कराया जाएगा। बड़ी खबर, पटना सहित बिहार के 11 जिलों में बारिश व वज्रपात का खतरा, 3 से 4 दिन ऐसा ही रहेगा मौसम। जी हां, बिहार में मौसम विभाग की गतिविधियों में बदलाव देखने को मिल रहा है। इसके प्रभाव से अगले 3 दिनों के भीतर बिहार के सभी जिलों में तेज बारिश होने से वज्रपात की संभावना है। मौसम विभाग के मुताबिक मौसम में बदलते प्रभाव के कारण अगले 3 दिनों तक बारिश की संभावना है। मानसून की ट्रफ लाइन फिलहाल बिहार के दक्षिणी हिस्से से लगते हुए झारखंड से गुजर रही है। इसके असर से झारखंड और बंगाल में अच्छी बारिश हो रही है। वहीं बिहार के कई इलाकों में भी हल्की और मध्यम दर्जे की बारिश लगातार हो रही है।
बड़ी खबर, पटना में गंगा और पुनपुन खतरे के निशान से पार, गांव में घुसा पानी, शहर में बाढ़ का खतरा। जी हां, बिहार के राजधानी पटना में एक बार फिर बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। पटना में गंगा और पुनपुन नदियां खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। पटना के गांधी घाट में गंगा खतरे के निशान से चौंतीस सेंटीमीटर और हाथीदह में उनतीस सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। पुनपुन नदी का जलस्तर बीते 24 घंटे में बढ़कर पुनपुन घाट पर खतरे के निशान से करीब एक सौ छप्पन सेंटीमीटर और श्रीपालपुर में एक सौ तिरानवे सेंटीमीटर ऊपर पहुंच गया है। सुरक्षा बांध में दरार से पटना को खतरा की आशंका पैदा हो गई है। पुनपुन नदी पर बना पटना सुरक्षा बांध पहले भी इससे रिसाव हो चुका है। पटना बाईपास के दक्षिण इलाके तक बाढ़ का पानी पहुंचने की आशंका जताई जा रही है। डीएम सहित सिंचाई विभाग सर बांध का निरीक्षण कर जरूरी इंतजाम में लगे हैं। फिलहाल पुनपुन नदी खतरे के निशान से दो मीटर ऊपर बह रही है। दरगाह नदी के बाद अब पुनपुन से हो रही तबाही की आशंका जताई जा रही है। गंगा नदी में भी जलस्तर लगातार बढ़ते ही जा रही है। बड़ी खबर, अगस्त के अंतिम सप्ताह तक होगा पंचायत चुनाव का ऐलान। चुनाव आयोग की तैयारियां अंतिम चरण में, सभी जिलों ने भेजा शेड्यूल। बाढ़ प्रभावित प्रखंडों में अंतिम चरण में मतदान। जी हां, बिहार में पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान अगस्त के अंतिम सप्ताह तक हो जाएगा। इसे लेकर राज्य निर्वाचन आयोग की तैयारियां अंतिम चरण में है। आयोग ने सभी जिलों से मतदान के शेड्यूल मंगाने और उन्हें स्वीकृत करने की प्रक्रिया शुरू कर दी है। राज्य निर्वाचन आयोग के निर्देश के मद्देनजर ज्यादातर जिलों ने अपनी सुविधा के अनुसार प्रखंडवार मतदान का शेड्यूल तैयार कर लिया है। तैयार शेड्यूल को जिला स्तर से राज्य निर्वाचन आयोग भेजा जा रहा है। सभी जिलों से शेड्यूल मिलने के बाद राज्य निर्वाचन आयोग मतदान शेड्यूल को फाइनल करेगा। बड़ी खबर, सीबीएसई टेंथ रिजल्ट के बाद बिहार में बवाल। पटना के इस स्कूल के बाहर कम नंबर आने पर छात्रों ने किया प्रदर्शन। जी हां, सीबीएसई क्लास दसवीं के रिजल्ट जारी होने के बाद बिहार के स्कूलों में बवाल शुरू हो गया है। राजधानी पटना के टी रजा स्कूल में छात्रों ने अपने नंबर को लेकर प्रदर्शन किया। प्रदर्शन कर रहे छात्रों का आरोप था कि स्कूल की ओर से मनमानी तरीके से नंबर दिए गए हैं, जिसे सीबीएसई ने आंख मूंद कर रिजल्ट जारी कर दी है। मिली जानकारी के अनुसार पटना के खजांची रोड स्थित टी रजा स्कूल में पास आउट छात्र कल प्रदर्शन करने पहुंचे। छात्रों का आरोप है कि स्कूल में रिजल्ट बनाने में भेदभाव किया गया है। प्रदर्शन कर रहे छात्रों ने कहा कि प्री बोर्ड में हमारे 90 प्रतिशत मार्क्स आए थे, लेकिन फाइनल रिजल्ट में हमें 60 प्रतिशत मार्क्स दिए गए हैं। वहीं हंगामा देख स्कूल प्रशासन ने मुख्य द्वार को बंद कर लिया और पुलिस को इसकी सूचना दी गई। प्रदर्शनकारी छात्रों का मांग है कि सीबीएसई मामले को संज्ञान लेकर रिजल्ट में सुधार करे। वहीं पेरेंट्स एसोसिएशन ने कहा कि यह गलत है और इस पर बोर्ड को एक्शन लेना चाहिए। बड़ी खबर, मतदाताओं के घर घर जाकर जांच करेंगे बीएलओ। भारत निर्वाचन आयोग के निर्देश पर बिहार में कवायद शुरू। जी हां, भारत निर्वाचन आयोग ने नए मतदाताओं के नाम शामिल करने को लेकर मतदाता सूची के पुनरीक्षण का कार्यक्रम मंगलवार को जारी कर दिया। आयोग ने मुख्य निर्वाचन अधिकारी को निर्देश दिया है कि एक नवंबर को मतदाता सूची के प्रारूप का प्रकाशन कर दे। पुनरीक्षण कार्यक्रम आरंभ होने के पहले नौ अगस्त तक मतदाता सूची में दोहरे मतदाताओं के नाम या अन्य प्रकार की त्रुटियां है तो उसे दूर करने का निर्देश दिया गया है। आयोग ने 31 अक्टूबर तक बूथ लेवल ऑफिसर को घर घर जाकर मतदाताओं की जांच सुनिश्चित कराने का टास्क दिया है। बड़ी खबर, बिहार पुलिस में दारोगा सार्जेंट की बहाली के लिए लिखित परीक्षा 5 दिसंबर को। जी हां, बिहार पुलिस में दारोगा और सार्जेंट के 2213 पदों के लिए 5 दिसंबर को प्रारंभिक लिखित परीक्षा होगी। यह परीक्षा दो पालियों में ली जाएगी। बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग ने संभावित तिथि तय करते हुए सभी जिलों के डीएम को तैयारी के लिए पत्र लिखा है। पंचायत चुनाव के मद्देनजर आयोग ने सतर्कता बरतते हुए दिसंबर में परीक्षा लेने का निर्णय लिया है। बड़ी खबर, आयांश की जान बचाने को लेकर सांसद रामकृपाल यादव ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से की मुलाकात, 16 करोड़ की इंजेक्शन के लिए सौंपा ज्ञापन। जी हां, बिहार का बेटा आयांश को बचाने के लिए पाटलिपुत्र के सांसद रामकृपाल यादव ने नई दिल्ली के निर्माण भवन में स्वास्थ्य मंत्री मनसुख एल मांडविया से मिलकर पटना के 16 करोड़ के इंजेक्शन की सहायता के लिए एक ज्ञापन सौंपा है। पटना जिला के दानापुर के रूपसपुर निवासी आलोक सिंह और नेहा सिंह के 10 माह का पुत्र Ayansh Singh spinal muscular dystrophy जैसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है, जिसकी पुष्टि बेंगलोर के ख्याति तलब संस्थान N I M H A N S ने की है। संस्थान ने इस इलाज के लिए 16 करोड़ की राशि का इंजेक्शन लगवाने को कहा है। बड़ी खबर, पूरे देश में तिरंगा रैली निकालेंगे किसान। 15 अगस्त को किसान मजदूर आजादी संग्राम दिवस मनाने का ऐलान। जी हां, केंद्र सरकार के तीन कृषि कानून की खिलाफत कर रहे किसान 15 अगस्त को किसान मजदूर आजादी संग्राम दिवस मनाने की तैयारी में है। इस दिन किसान की पूरे देश में तिरंगा मार्च निकालने की भी योजना है। संयुक्त किसान मोर्चा ने बुधवार को इस बात का ऐलान किया है। 40 किसान संगठनों के इस मोर्चा की तरफ से जारी बयान में कहा गया कि 15 अगस्त को ब्लॉक, तहसील और जिला मुख्यालय पर सभी किसान और मजदूर तिरंगा यात्रा निकालेंगे। इस दौरान राष्ट्रीय झंडा लेकर सभी साइकिल, बाइक, बैलगाड़ी और ट्रैक्टर पर सवार होकर सभी निकलेंगे। गौरतलब है कि कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग को लेकर किसान जंतर मंतर पर अपनी संसद चला रहे हैं। और अंत की बड़ी खबर, टोक्यो ओलंपिक में भारत का चौथा मेडल पक्का, फाइनल में गोल्ड के लिए भिड़ेंगे पहलवान रवि दहिया। जी हां, टोक्यो ओलंपिक के दिन भारतीय पहलवान रवि दहिया ने सेमीफाइनल में कजाकिस्तान के सनावे नूरिस्लाम को हरा दिया है। दहिया ने सेमीफाइनल में जीत हासिल करके इतिहास रच दिया है। सेमीफाइनल में शानदार जीत के बाद रवि दहिया ने अपना सिल्वर मेडल पक्का किया है, जबकि भारत को टोक्यो ओलंपिक में चौथा पदक दिलाया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुशील कुमार के बाद कुश्ती में सिल्वर मेडल जीतने वाले दहिया दूसरे भारतीय खिलाड़ी है। हालांकि फाइनल में गोल्ड जीत उनके पास मेडल का रंग बदलने का मौका है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि आपके अनुसार अनलॉक 5 में और किसमें छूट मिलनी चाहिए थी, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।